आप सभी मित्रों का एक बार फिर से आज के अनुग्रह मनन में हार्दिक स्वागत है। आप सबको बड़े दिन की शुभकामनाएं देता हूं मित्र। धन्यवाद करता हूं, निरंतर अनुग्रह मनन के साथ आप लगातार बने हुए हैं। इसके द्वारा आपको आशीष मिलती है और बहुत अच्छा लगता है कि अब आपने खुलकर लिखना भी शुरू कर दिया है। मुझे आशा है मित्र कि इन दिनों विशेष रूप से तैयार किए गए क्रिसमस के मनन के द्वारा आपको आशीष मिल रही है। मेरी कामना है कि प्रभु आपको बहुतायत के साथ आशीष दे। तो आइए चलते हैं आज के मनन में। जैसा कि मित्र मैंने हाल ही में कहा था कि हम इस क्रिसमस के विशेष मनन में मुख्य रूप से उन प्रतीकों की भी चर्चा करेंगे जो क्रिसमस से जुड़े हुए हैं। आत्मिक बातें तो हम बहुत कर लेते हैं, लेकिन उन प्रतीकों के विषय भी चर्चा करनी चाहिए जिनके बारे कभी-कभार विवाद तो हो ही जाता है। तो उन विशेष प्रतीकों में से दो बड़े मुख्य प्रतीक हैं जो क्रिसमस से जुड़े हुए हैं, सांता क्लॉज और क्रिसमस ट्री। मित्र, आज हम क्रिसमस ट्री पर विचार करेंगे। हमने आज से पहले, दो दिन पहले हमने सांता क्लॉज पर विचार किया था और हमने ध्यान दिया था कि सांता क्लॉज की चारित्रिक विशेषताएं क्या-क्या हैं। काश कि वही चारित्रिक विशेषताएं हमारे अंदर भी आ जाएं। तो आइए आज हम बातचीत करते हैं क्रिसमस ट्री पर। मित्र, मैंने एक मज़ेदार बात देखी है। दुनिया में तीन ऐसे प्रतीक हैं, ऐसे चिन्ह हैं जिनके द्वारा प्रभु के बारे में वे भी जान सके जो यीशु के नाम से अनजान थे। इन चिन्हों ने उन लोगों को भी प्रभु के बारे में बता दिया। ये तीन प्रतीक हैं क्रूस, सांता क्लॉज और क्रिसमस ट्री। इन तीनों प्रतीकों के द्वारा सारी दुनिया ने यीशु मसीह के नाम को जान लिया है। इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता। मित्र, आज हम विचार करेंगे क्रिसमस ट्री के बारे में और इस, या इससे पहले कि विचार करें, एक बार फिर से वही बीमारी जो लोगों में है उसकी चर्चा थोड़ी सी करता हूँ। कुछ लोग कहते हैं कि बाइबल में दिखाओ कहाँ लिखा है। अभी एक बहन ने मुझे लिखा कि लोग उससे पूछते हैं कि बाइबल में दिखाओ कहाँ लिखा है कि Christmas manana chahiye. अच्छा चलो, तो इसी बात को आगे बढ़ाना चाहता हूँ। कुछ लोग कहते हैं कि बाइबल में दिखाओ कहाँ लिखा है। मेरे मित्र, ऐसे लोगों को कहा जा सकता है कि बाइबल में तो ये भी नहीं लिखा है कि क्रूस को चर्च में या घर में रखो, फिर उसे क्यों रखते हो? मित्र, बाइबल में नहीं लिखा है और ना यीशु की आज्ञा है कि अपना जन्मदिन मनाओ। कहाँ लिखा है बाइबल में कि अपना जन्मदिन मनाएं? तो फिर क्यों मनाते हैं? अपना मना लेंगे ऐसे लोग, लेकिन यीशु के जन्मदिन का विरोध करेंगे। भाई ऐसा क्यों? मैंने आज तक ऐसा एक भी प्रचारक नहीं देखा जो जन्मदिन न मनाने पर प्रचार करता हो। अरे तो कीजिए ना, क्योंकि बाइबल में तो नहीं लिखा है ना।
तो मैं सोचता हूं ये क्या बात हुई? <laughs> ये दोहरा स्टैंडर्ड क्यों? आइए मित्र, ध्यान के साथ सुनते हैं। दरअसल हम बहुत कुछ ऐसा करते हैं जो बाइबल में नहीं लिखा है, क्योंकि परमेश्वर का वचन ये कहता है यदि सारी बातें बाइबल में लिखी जाती तो जगत में भी नहीं समाती। बहुत सारी बातें लिखी ही नहीं गई हैं। तो मैं ये कह रहा था कि हम बहुत कुछ ऐसा करते हैं जो बाइबल में नहीं लिखा है, लेकिन हमारा वैसा करना या किसी प्रतीक चिन्ह को रखना प्रभु के प्रति हमारे प्रेम, भक्ति और आस्था को दिखाता है। और सच कहता हूं कि इससे प्रभु को कोई समस्या नहीं है। मनुष्यों को हुआ करे, लेकिन प्रभु को कोई समस्या नहीं है। मित्र, एक बात बहुत साफ साफ समझ लीजिए आज के दिन, क्रिसमस यानी क्राइस्ट प्लस मास, है ना? क्राइस्ट यानी यीशु और मास यानी आराधना या इबादत। तो जब भी क्राइस्ट के नाम पर मास या इबादत होगी, 25 दिसंबर हो या ना हो, जब भी क्राइस्ट के नाम पर या यीशु के नाम पर मास या इबादत होगी, लोग जमा होंगे, वो क्रिसमस है। क्रिसमस सिर्फ माफ कीजिएगा, क्रिसमस सिर्फ यीशु के जन्म का पर्व ही नहीं है। तो <laughs> जो कहते हैं कि क्रिसमस शब्द ही गलत है जी, वे खुद ही अनजाने में क्रिसमस मनाते हैं, क्योंकि वे प्रभु के नाम पर जमा तो होते हैं ना, क्राइस्ट के नाम पर मास यानी गैदरिंग करते हैं, जमा होते हैं, तो वे भी तो क्रिसमस मनाते हैं। तो मित्र, सावधान रहिए इन बातों से। वचन बड़ी सफाई से कहता है कि शब्दों पर तर्क वितर्क करने से सुनने वाले बिगड़ जाते हैं। तर्क इज ओके, लेकिन कुतर्क नहीं होना चाहिए, कुछ शब्दों के पीछे नहीं पड़ना चाहिए, है ना। तो आइए अब बात करते हैं क्रिसमस ट्री की। क्रिसमस ट्री लगाने का या क्रिसमस ट्री लगाने की प्रथा का आरंभ हुआ बिशप बोनिफेस के द्वारा। बिशप बोनिफेस ये जर्मनी के बिशप थे। ये लगभग 16वीं शताब्दी में शुरू हुआ। शुरू में ये बिल्कुल नहीं था, ना ना इसकी प्रथा थी, लेकिन ये लगभग 16वीं शताब्दी में शुरू हुआ और धीरे धीरे पूरे संसार में फैल गया। ध्यान दीजिए मित्र, इस ट्री की पूजा नहीं की जाती है, हम इस ट्री को पूजते नहीं हैं। आइए अब समझते हैं कि क्रिसमस ट्री को लगाने के पीछे धारणा क्या थी या क्या होनी चाहिए। अगर कोई अच्छी धारणा है तो उसका स्वागत होना चाहिए, है ना। तो मित्र आइए आज हम विचार करते हैं गहराई के साथ। तो क्रिसमस ट्री को समझने के लिए आज हम बाइबल में वर्णित तीन पेड़ों को या ट्री को देखेंगे। तीन पेड़ बहुत इंपॉर्टेंट है बाइबल के अंदर, थ्री ट्रीज जो परमेश्वर के वचन के अंदर हैं। यदि इन तीन पेड़ों को समझ लेंगे तो हम क्रिसमस ट्री को भी समझ लेंगे। तो पहला पेड़ या फर्स्ट ट्री आपके सामने रखना चाहता हूं। तो उससे पहले एक बात को ध्यान से सुनिए। यदि ध्यान से देखें तो सृष्टि के बाद बाइबल ट्री या पेड़ से ही शुरू होती है और ट्री यानी पेड़ पर ही समाप्त हो जाती है। ट्री या पेड़ पर ही मनुष्य जाति का पतन और छुटकारा है। ध्यान दीजिएगा, पतन और छुटकारा दोनों। उत्पत्ति दो नौ में हमें वृतांत मिलता है कि परमेश्वर ने जीवन के वृक्ष और भले या बुरे के ज्ञान के वृक्ष को भी लगाया। उत्पत्ति दो और उसके सोलह सत्रह में लिखा है, तब यहोवा परमेश्वर ने आदम को यह आज्ञा दी कि तू वाटिका के सब वृक्षों का फल बिना खटके खा सकता है, लेकिन भले या बुरे के ज्ञान का जो वृक्ष है उसका फल तू कभी ना खाना, क्योंकि जिस दिन तू उसका फल खाएगा उस दिन अवश्य मर जाएगा। मित्र, आप सब जानते हैं कि इसी पेड़ के द्वारा मनुष्य जाति में अभागापन, कठोर परिश्रम, बीमारी, शाप और मृत्यु आई। आइए अब देखते हैं दूसरे पेड़ के बारे में। एक ट्री के बारे में हमने देखा कि उसी के द्वारा मनुष्य जाति में मृत्यु और परिश्रम और बीमारी और सब प्रकार का अभिशाप आया। Let us see now the next tree. अगले पेड़ को देखते हैं। दूसरे पेड़ के बारे में गलातियों की पत्री और उसके तीसरे अध्याय उसके उसके तेरहवें पद में इस प्रकार से लिखा है। यह बहुत ही रहस्यपूर्ण पद है। यहाँ लिखा है, मसीह जो हमारे लिए शापित बना, हमें मोल लेकर व्यवस्था के श्राप से छुड़ाया, क्योंकि लिखा है, जो कोई काठ पर लटकाया जाता है वह शापित है। मित्र, यहां पर काठ लिखा है हिंदी में, लेकिन यदि इसी पद का मूल अनुवाद और अंग्रेजी अनुवाद आप देखें तो वहां काठ को क्रूस, माफ कीजिएगा, यदि इसी पद का मूल अनुवाद और अंग्रेजी अनुवाद देखें तो वहां काठ या क्रूस को ट्री कहा गया है। क्रूस का ग्रीक भाषा में अनुवाद हमेशा वुड या ट्री है। तो यह हुआ दूसरा पेड़, जिसे कि आ, हिंदी में कई बार मुझे झारखंड के कुछ गाने याद हैं, सादरी में जब गाते थे तो मुझे भी याद है कि क्रूस गाछ भी बोलते थे। गाछ, गाछ यानी पेड़ होता है, है ना। तो दूसरा पेड़ क्रूस का पेड़ है, यानी cross is also a tree on which our saviour was hung, ये भी पेड़ है। तो इस ट्री के द्वारा या क्रूस नामक ट्री या क्रूस पेड़ या क्रूस गाछ के द्वारा हम सबके लिए नया जीवन आया और इस नए जीवन के द्वारा हमें एक अधिकार मिला है। क्या अधिकार मिला है? अब वो अधिकार हमें तीसरे पेड़ की ओर लेकर के जाएगा। हल्का सा रिकैप करता हूं। सबसे पहला पेड़ जो भले और बुरे के ज्ञान का पेड़ था, उसके द्वारा अभागापन आया। दूसरा पेड़ जो कि वचन का केंद्र है, जो कलवरी का, जो कि कलवरी का प्रतीक है, जो कि कलवरी का चिन्ह है, है ना। कलवरी का चिन्ह इसलिए कहता हूं कि कलवरी को उसी बात से जाना जाता है। तो जो दूसरा पेड़ है, जो पहला पेड़ था वो शाप का था, दूसरा पेड़ भी शाप का है, क्योंकि जो क्रूस है वो शापित है, लेकिन उसी शापित उसी शापित पेड़ से, उसी शापित ट्री से मेरे और आपके लिए हमेशा के लिए शाप का टूटना संभव हुआ। और जब इस पेड़ को जब हम देखते हैं तो अब इसी पेड़ की वजह से, क्रूस के पेड़ की वजह से अब हम एक नए पेड़ के पास आते हैं। ध्यान के साथ सुनिएगा, एक नए पेड़ के पास हम आते हैं और हमें अधिकार मिलता है कि हम उस नए पेड़ के पास जाएं। We have the right to go to a new tree, a wonderful tree. प्रकाशित वाक्य 22 और उसके 14वें पद में वचन कहता है, धन्य है वे जो अपने वस्त्र धो लेते हैं, क्योंकि उन्हें जीवन के पेड़ के पास आने का अधिकार मिलेगा। जीवन के पेड़ के पास आने का अधिकार मिलेगा और वे फाटकों में से होकर नगर में प्रवेश करेंगे। मित्र, अदन की वाटिका में जो पेड़ मृत्यु का कारण बना, वही क्रूस के पेड़ के द्वारा नए जीवन का कारण बना और वही अंत में मृत्यु का पेड़, आज के दिन कहना चाहता हूं, the tree of death, the tree of curse. शुरू के दोनों पेड़ शापित हैं, लेकिन उसके द्वारा हम में से हर एक को जीवन के पेड़ के पास आने का अधिकार मिला है। मित्र, पूरे प्रकाशित वाक्य में हमें इस ट्री ऑफ लाइफ की चर्चा मिलती है। ध्यान से सुनिएगा, प्रकाशित वाक्य 2:7 के अनुसार हम उस जीवन के पेड़ में से फल खाने पाएंगे। तो मित्र, ये हुए वचन में वर्णित तीन महत्वपूर्ण पेड़। हाँ, धर्मियों को भी पेड़ कहा गया है। तो अब चर्चा करते हैं क्रिसमस ट्री की। आप कहेंगे भाई क्रिसमस ट्री तो अभी तक नहीं आया, तो अब आ रहा है। सुनिएगा, क्रिसमस ट्री की जब शुरुआत हुई तो इसकी शुरुआत करने वाले लोग वचन को जानने वाले लोग थे और गहराई से जानने वाले लोग थे। ये हल्के लोग नहीं थे, है ना। इन्होंने सच में वचन को पढ़ा, उस पर आचरण किया, उसके अनुसार इन्होंने प्रतीकों का निर्माण किया। तो क्रिसमस ट्री की जब शुरुआत हुई तो हमेशा ये ध्यान रखा गया कि ये सदाबहार वृक्षों से ही बनाया जाए। सदाबहार यानी जिसके पत्ते कभी नहीं मुरझाते हैं। और, और क्योंकि पश्चिमी देश में ये बातें हुई तो इस समय आपको बता दूं कि इसमें कॉनिफर जैसे पेड़ हुआ करते थे, है ना। इसके पत्ते कभी नहीं मुरझाते हैं। सदाबहार वृक्षों से बनाया जाने वाला क्रिसमस ट्री यह इंगित करता है, सुनिएगा, सदाबहार वृक्षों से बनाया जाने वाला क्रिसमस ट्री यह इंगित करता है कि जन्मे हुए यीशु के कारण हम धर्मी ठहराए गए और हमारे पत्ते कभी नहीं मुरझाएंगे। भजन संहिता 1 में एक धर्मी और धन्य पुरुष की परिभाषा है, जिसमें कहा गया है वह उस पेड़ या ट्री के समान है जिसके पत्ते कभी नहीं मुरझाते हैं।
ओके, तो अर्थ कुल मिलाकर ये बना कि क्रिसमस ट्री एक सदाबहार जीवन या अनंत जीवन को दिखाता है, कभी नहीं मुरझाने वाले जीवन को, एक अक्षय जीवन को दिखाता है। मित्र, तो जब भी क्रिसमस ट्री को देखें, हम्म <laughs> जब भी क्रिसमस ट्री को देखें तो इस बात के लिए धन्यवाद करें कि यीशु में हमें सदाबहार और कभी ना मुरझाने वाला अनंत जीवन मिला है। अब एक बात और छूट गई, उसे आपको बताकर समाप्त करता हूं। जो बात छूट गई थी वो ये कि शुरू शुरू में जब क्रिसमस ट्री बनाए जाते थे तो उसमें सेब जैसे फल और उपहार लटकाए जाते थे। आज भी बहुत सारे उपहार लटकाए जाते हैं। मैं याद करता हूँ जब छोटा था तो क्रिसमस ट्री में रात को उपहार लटका दिए जाते थे और सुबह हम बहुत एक्साइटेड होते थे कि जा कर के हम देखें। बच्चे बहुत एक्साइटेड होते हैं ना क्रिसमस ट्री के पास जाने के लिए। तो वचन को याद कीजिए, स्वर्ग का राज्य ऐसों ही का है जो बच्चों की तरह उत्सुकता रखते हैं। मेरे मित्र, बहुत विद्वानी की आवश्यकता नहीं पड़ती है। हाँ, तो मैं बात कर रहा था कि उसमें सेब जैसे फल और उपहार लटकाए जाते थे, आज भी लटकाते हैं, है ना। तो ये लटके हुए फल हमें जीवन के पेड़ के फल की याद हमेशा दिलाते हैं, जिसका वर्णन प्रकाशित वाक्य दो और उसके साथ में हमें मिलता है। और क्रिसमस ट्री पर लटके हुए उपहार हमें परमेश्वर द्वारा यीशु में दिए गए महान उपहार की याद दिलाते हैं, जिसे उद्धार और अनंत जीवन कहते हैं। तो मित्र, क्रिसमस ट्री को समझना, हम्म क्रिसमस ट्री को समझना परमेश्वर के महान उद्धार की योजना को समझना है। बेशक ये प्रतीक है, लेकिन ये ऐसा प्रतीक है जो हमें भ्रमित नहीं करता, लेकिन बहुत सफाई से समझाता है कि यूहन्ना तीन सोलह की गहराई क्या है, कि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना इकलौता बेटा दे दिया कि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाश ना हो परंतु अनंत जीवन पाए। हमें क्रिसमस ट्री अनंतता की ओर लेकर चलता है, वो हमें अनंत जीवन के बारे में समझाता है। सच में जब भी मैं उसे देखता हूं धन्यवाद से भर जाता हूं और परमेश्वर की महान योजना के लिए मैं उसका धन्यवाद करता हूं। परमेश्वर आप सबों को बहुतायत के साथ आशीष दे। आमीन। और एक बार फिर से, एक बार फिर से आमीन।